अब आप क्लॉज 22 पे आते हैं सर एमएसएमई में, तो प्लीज नोट करें एमएसएमई पहली बात तो सर, पहली बात तो आप ये ध्यान रखें, आप अगर एमएसएमई से डील कर रहे हो, एमएसएमई से डील कर रहे हो और एमएससी, और ये नहीं है आप भी खुद भी एमएसएमई हो तो भी आपको सेक्शन 23 ऑफ एमएसएमई एक्ट ध्यान रखना पड़ेगा। तो एमएसएमई अगर आप से डील कर रहे हो, ठीक है जी, तो ऐसे केस में जो इंटरेस्ट प्रोवाइड करना सर कंपलसरी है, वहां वर्ड शैल लिखा हुआ है, वहां वर्ड लिखा हुआ है शैल एमएसएमई एक्ट के अंदर। तो पहली बात तो इंटरेस्ट उसको प्रोवाइड करना है, और क्योंकि वो इंटरेस्ट प्रोवाइड करना है टीडीएस तो कटेगा नहीं, तो ऐसे केस के अंदर वो इंटरेस्ट डिसअलाउड भी है, तो उसको यहाँ पे लिखना है। अगर मान लीजिए आप कहते हो मैं इंटरेस्ट प्रोवाइड नहीं कर रहा, तो सर आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा कहाँ पे, थ्री सी बी के 3 नंबर में, या फिर अगर आप थ्री सी ए यूज कर रहे हैं तो मेन ऑडिट रिपोर्ट को क्वालिफाई करना पड़ेगा। मैं क्लियर हूं आपको सर, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अप्रिशिएट करें। एमएसएमई यहाँ पे आप नहीं लिखोगे क्योंकि अगर आपने इंटरेस्ट प्रोवाइड नहीं किया, पर थ्री सी बी का 3 नंबर या फिर थ्री सी ए में अगर थ्री सी यूज कर रहे हो तो जो मेन ऑडिट रिपोर्ट है उसको आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, ठीक है sir. Now let us come to 48(2।
sir, सर वन मिनट, अकेले अकेले क्रेडिटर के लिए निकाल के देखना पड़ेगा कि कितना इसका इंटरेस्ट बनता है।
हाँ जी भैया, हाँ सर निकालना पड़ेगा सर। इसमें एमएसएमई के ना सर क्या लिखा हुआ है, जो एमएसएमई एक्ट के है उसके अंदर जो, जो एमएसएमई एक्ट के अंदर कवर होता है, और अप्रिशिएट माइक्रो एंड स्मॉल की बात कर रहा है, ये मीडियम की बात नहीं करता, प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा।
फोर्टी फाइव। हम्म। हाँ जी, ठीक है जी।
तो उस केस के अंदर वो एक्चुअली क्या बोलता है, आपको 15 डेज में पेमेंट करनी है, और अगर आपका एग्रीमेंट है तो agreement could be, could be covered 45 days, right.
फोर्ट हम्म।
तो मान लीजिए आप, मैं मान के चल रहा हूँ आपका सबके साथ एग्रीमेंट है, राइट, तो 45 डेज के अंदर अगर आप पेमेंट नहीं कर पा रहे हो तो आपको इंटरेस्ट प्रोवाइड करना जरूरी है, that's what I am saying.
हम्म, हम्म।
अगर आप नहीं कर रहे हो तो ऐसे केस में आपको सर, अ, क्वालिफाई करना पड़ेगा, that's what I am saying.
Uh, 45 days from the date of invoice.
From, हाँ जी, डेट ऑफ इनवॉइस या ड्यू डेट लगा ले, जो भी ड्यू डेट लिखी हुई है, that's the thing.
Agreement, as per agreement जो ड्यू डेट है उसके 45 डेज के अंदर।
सर एग्रीमेंट मतलब ड्यू डेट का मतलब ड्यू डेट बढ़ा नहीं सकते, मतलब there has to be hypothetical situation नहीं हो सकती। मैंने आपको माल सप्लाई कर दिया, आपको इनवॉइस भी दे दिया, आप बोलोगे जी इस इनवॉइस की ड्यू डेट 4 महीने से बाद शुरू होगी, वो, वो काम नहीं हो पाएगा सर, अप्रिशिएट कीजिएगा।
तो वो इनवॉइस, इनवॉइस डेट के बाद से 45 डेज हो उसमें।
हाँ, इनवॉइस डेट मान ले, मैं मान के चल रहा हूँ सारा काम हो चुका है, तो,
रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहेगा इसमें?
तो वो तो उसमें लिखा हुआ है, लॉ में लिखा हुआ है सर, उसके अंदर लिखा हुआ है।
4% I think.
अ, नितिन सर 45 डेज से ज्यादा हम एक्सटेंड नहीं कर सकते हैं अपना ये एग्रीमेंट की हम,
You can't, you can't sir, you can't extend it, you can't extend it.
मतलब ये रिस्ट्रिक्टेड है 45 डेज।
और, और 15 से, 15 से 45 भी तभी जाएँगे जब आपका एग्रीमेंट होगा। अगर if there is no agreement only 15 days.
ठीक है सर, ठीक है, ठीक।
ठीक है।
सर ये फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस से है या बाईस तेईस से ही है?
नहीं सर, नहीं, नहीं सर, आप वो तो आप उसकी बात कर रहे हैं सर, एमएसएमई एक्ट के अंदर वो जो 43 बी की बात कर रहे हैं, प्लीज अप्रिशिएट कीजिए, वो तो 43 बी की डिसअलाउंस की बात कर रहे हैं। क्लॉज 22 टॉक्स अबाउट इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं सर, प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा। जो आप बात कह रहे हैं एकदम सही है, जो 43 बी पे पूरे पूरे अमाउंट को डिसअलाउ करने की बात कर रहा है वो अगले साल से है सर। यहाँ पे सिर्फ मैं इंटरेस्ट एलिमेंट की बात कर रहा हूँ सर आपसे।
जी।
ठीक है सर।
हाँ जी, वो मैंने आपको बोला बलवंत जी कि आपको इंटरेस्ट को प्रोवाइड करना पड़ेगा as per SME act, right.
Thank
और अगले साल से जब आप अगले साल टैक्स रिपोर्ट बना, बनाएँगे, मैं मान के चल रहा हूँ अगर चेंजेस नहीं हुए तो ऐसे कैसे पूरा पूरा अमाउंट डिसअलाउ हो जाएगा।
ठीक है सर, क्लियर है।
करते हैं। अच्छा, 43 BH में सॉल्यूशन की बात करते हैं। मैं इस इशू पे नहीं पढ़ूँगा कि अच्छा, मेरी एक छोटा सा आपसे रिक्वेस्ट ये है, जब मैं कोई बात बोलूं सर आंसर दीजिएगा ताकि मोनोटोनी ना रहे, राइट। क्वेश्चन आपका किसी कंसर्न में है, मेरा वो टॉपिक खत्म हो जाए then you can ask question, फिर मैं नेक्स्ट टॉपिक बढ़ूँगा, वो बेटर रहेगा। 43 BH में मैं इस इशू पे नहीं पढ़ूँगा कि क्या सप्लायर की डेफिनेशन में या फिर माइक्रो स्मॉल के अंदर क्या ट्रेडर कवर्ड है या नहीं है। मेरा पर्सनल मानना है ट्रेडर कवर्ड है। अगर आपको देखना है क्यों कवर्ड है, आप सप्लायर की डेफिनेशन पढ़े, जो हम आज अभी यूज नहीं कर रहे। पर आज मेरा क्वेश्चन सिर्फ सॉल्यूशन पे है। क्वेश्चन ये है कि अगर 43 BH में दिक्कत आ गई है तो सॉल्यूशन क्या है। और मैं आपको लिख के ले रहा हूं, चार के बाद पांचवा सॉल्यूशन नहीं है, मैं चार सॉल्यूशन बता रहा हूं और सबका बेस बताऊँगा। और टेक माय वर्ड्स सर, इनमें से दो या तीन सॉल्यूशन आपने सोचे भी नहीं होंगे, सुने भी नहीं होंगे, राइट। और मेरी पर्सनल आपसे रिक्वेस्ट है, किताब साथ में लेके रखेंगे, इनकम टैक्स एक्ट आपके पास हमेशा होना चाहिए, राइट, ताकि इसको समझाने के लिए आपको इनकम टैक्स एक्ट में जरूर जाना पड़ेगा, राइट राइट। Now PPT अभी नहीं खोल रहा हूं और ये चीजें सीधी सीधी समझा सकता हूं मैं आपको। सबको सेक्शन याद है 43 BH में क्या हुआ। नाउ सबसे पहला इशू सर, अगर आपका क्लाइंट, पहला सॉल्यूशन बता रहा हूं, पहला, और ये पहली बार यूट्यूब पे बोल रहा हूं सर, आज तक मैंने यूट्यूब पे नहीं बोला है, ये रिकॉर्डिंग करके मैं आपका रिकॉर्डिंग करके सबको भेजूँगा भी। सर पहला सॉल्यूशन सर, अगर आपका client mercantile system of accounting कर रहा है और अगर आपके फैक्ट्स आपके फेवर में हैं, मैं बताऊँगा वो फैक्ट्स कैसे हैं, तो आप कैश बेसिस अकाउंटिंग में अपने आप को सर दोबारा शिफ्ट कर सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि लॉ में कन्वर्ट, कन्वर्जन हुआ है, लॉ में चेंज आया है सर, आप मर्केंटाइल से कैश में जा सकते हैं। अब आपका क्वेश्चन ये आएगा, what about companies? Sir kindly appreciate, companies act बताता है कंपनीज के लिए आपको एक्रूअल सिस्टम अकाउंटिंग करनी है, बट सेक्शन 145 बोलता है कि भैया आप सोर्स बेस्ड, मतलब लेट अस से मेरे अगर दो बिजनेस है, एक सोर्स को मैं कैश बेस कर सकता हूं, दूसरे को मर्केंटाइल कर सकता हूं। वहाँ पे कहीं पे भी वो डिफरेंशिएट नहीं करता कि कंपनीज कैश बेस्ड अकाउंटिंग नहीं कर सकती। So there was a judgment of Taparia Tools of Supreme Court. Supreme Court said that accounting principles और टैक्सेशन प्रिंसिपल्स अलग-अलग चीजें हैं। सर अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स का टारगेट क्या है सर? कि आपकी balance sheet true and fair कैसे दिखेगी, डिस्क्लोजर आपके ठीक कैसे होंगे, आपके यहाँ कंपैरिजन कैसे होगा। जबकि जो आपके टैक्सेशन प्रिंसिपल्स है वो ये बताते हैं कि सर आपका हाथ में टैक्सेशन कैसे होगा। तो 145 कहीं पे भी डिफरेंशिएट नहीं करता कि आप कंपनीज के केस के अंदर आप कैश बेस्ड अकाउंटिंग नहीं कर सकते। तो होगा क्या, आप कंपनी के लिए आप कंपनी सेट के हिसाब से आपको मर्केंटाइल सिस्टम अकाउंटिंग करनी पड़ेगी और इनकम टैक्स के लिए आपको कैश बेसिस कर सकते हैं।
It is subject to this thing कि जो क्लाइंट है वो एक प्रोफेशनल को कितने पैसे देता है। अगर वो अच्छे पैसे देता है ताकि आप जो जो आप प्रैक्टिस करेंगे, जो मेहनत करेंगे उसके कमसरेट है, तो yes you can always say him कि सर मैं कैश बेसिस अकाउंटिंग कर सकता हूं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब फैक्ट्स क्या हो सकते हैं, let us take example. मैं एक बायर हूं, संजय जी एक संजय चाटक साहब सर सप्लायर है, मैंने इनसे माल परचेज किया, मैंने प्रमोद कौशिक जी को माल भेज दिया। अब प्रमोद जी से पेमेंट नहीं आई, मैंने संजय जी को पेमेंट नहीं दी, सर मैं कैश बेसिस अकाउंटिंग करूंगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। पर मान लीजिए प्रमोद जी से तो पेमेंट आई, सर यहाँ पे आपके फरीदाबाद में कोहिनूर नाम के वो जो प्लॉट बिक रहे हैं उसका रेट बढ़ रहा था तो मैंने उसको लगा, उस वहां पे लगा दिए, और संजय जी को पेमेंट नहीं करी। सर यहाँ पे मेरे फैक्ट्स सर मेरे फेवर में नहीं है, सर यहाँ पे कैश बेसिस अकाउंटिंग करेंगे तो आपको फायदा नहीं होगा। तो what I want to say, आपको फैक्ट्स बेस्ड है ये, अगर आपके फैक्ट्स आपके साथ हैं सर आप कैश बेसिस अकाउंटिंग में आ सकते हैं। सर ये पहला तरीका बता रहा हूं आपको मैं, राइट। दूसरा एक जजमेंट नोट करें sir, CIT versus Modi pawn, CIT versus Modi pawn, Supreme Court judgment. The judgment came in relation to 43B। और अप्रिशिएट करें इस जजमेंट का महत्व इतना है, अगर आपने जीएसटी में सुना होगा चार एक महीने पहले एक मद्रास हाईकोर्ट की एक जजमेंट आई थी, वो जजमेंट में ये बोला था कि अगर आपके कैश लेजर में आपके पैसे पड़े हुए हैं, जैसे इनपुट लेजर होता है, एक क्रेडिट लेजर होता है, कैश लेजर होता है, अगर कैश लेजर में पैसे पड़े हुए हैं तो आप पे इंटरेस्ट की लायबिलिटी नहीं आएगी। आपको याद होगा सर, वो जो चार महीने पहले जो मद्रास हाईकोर्ट की जजमेंट आई थी, that was on the basis of this judgment CIT versus Modi pawn only, Supreme Court. अब जजमेंट में क्या हुआ, before understanding this thing let me appreciate, आपको थोड़ा सा पीछे लेके जाता हूं प्री जीएसटी एरा में। शशिकांत जी को याद होगा, शशि जी पहले क्या होता था सर, एक्साइज के अंदर पहले तीन तरह के रजिस्टर बनते थे, एक RG twenty three part first, part second, और उसके बाद एक पीएलए बनता था सर। पार्ट फर्स्ट में स्टॉक रिकॉर्ड होता था sir, sir twenty three part second में क्या होता था, इनपुट और आउटपुट। अगर आउटपुट मेरा ज्यादा है तो पीएलए के थ्रू जमा कराते थे, आपको याद है सर आपको? अब होता क्या था सर, कई बार ये भी होता था, चाटक साहब आपने नोट किया होगा, कई बार तो इनपुट तो खड़ा है पर डिपार्टमेंट का फोन आ रहा है, वो कह रहा है चाटक साहब क्लाइंट को बोलो दो करोड़ रुपए जमा करा दे। आप बोलो भाई साहब इनपुट तो खड़ा है, और वो कहता भाई साहब आप बता रहे हो या फिर मैं क्लाइंट के फैक्ट्री में आए। अब आपको ही पता है क्लाइंट ने कुछ नहीं तो गड़बड़ की हुई है, क्लाइंट को आपने फोन किया, उसने कहा भाई साहब मैं एक डेढ़ करोड़ जमा करा देता हूँ, चाटक साहब प्लीज उसको बोल दो, ऐसी होता था सर। सेम ऐसे ही केस हुआ सर सीआईटी वर्सेस मोदी पॉन में। इस केस में क्या हुआ सर, एडवांस पैसे जमा करा दिए गए। अब उनके चार्टर्ड अकाउंटेंट कौन थे सर, मान लीजिए या फिर प्रोफेशनल थे से सुधीर चौधरी जी। सुधीर चौधरी जी ने बोला भैया देखो इन स्पाइट ऑफ कि इनपुट क्रेडिट आपने लिया नहीं लिया, इवन दो जब आपने पेमेंट कर दिया, because section नहीं बोलता notwithstanding anything contained in the act, पूरे एक्ट को ओवरराइट कर रहा है, तो अगर जिस साल में मैंने पेमेंट करी खर्चा उस साल मिल जाएगा। अब केस लग गया असेसिंग ऑफिसर के पास, सर असेसिंग ऑफिसर ने बोला भैया आपने इसे क्रेडिट तो लिया ही नहीं, ये तो एडवांस पेमेंट है, खर्चा कैसे ले लिया? सर सुधीर जी ने बोला भैया आप सेक्शन देखो, सेक्शन में ये बात लिखी है। सर उसने एडिशन कर दी, तब matter went to Supreme Court. Supreme Court said Sudhir ji एकदम करेक्ट बोल रहे हैं, जब कोई चीज पूरे एक्ट को ओवरराइट कर रही है, वो क्या बोल रहा है, डिडक्शन अदरवाइज अलाउेबल, तो ऐसे केस में जिस साल में आपने पेमेंट करी है खर्चा आपको उसी साल मिलेगा। मैं क्लियर हूं आपको सर, इवन दो आपने उसका क्रेडिट लिया है, यस या नो, राइट सर। अब आपका क्वेश्चन आएगा इससे इसका क्या लेना देना है, बहुत लेना देना है sir. Let us take example, मान लीजिए मैं एक बायर हूं और मान लीजिए चांडक साहब, ये मक्कड़ साहब, ललित शर्मा जी, कुलदीप जी, इनसे मैं माल परचेस करता हूं, राइट। इनमें से दो बंदों को तो मैंने पेमेंट करी नहीं, पर तीन बंदों को एडवांस पेमेंट कर दी। मैं फिर से बोल रहा हूं, दो बंदों को तो पेमेंट करी नहीं, पर तीन बंदों को एडवांस पेमेंट कर दी। तो ऐसे केस में relying on CIT versus Modi pawn, note कर ले sir, relying on CIT versus Modi pawn, मैं क्या करूंगा सर, जिन दो बंदों को पेमेंट नहीं करी वो खर्चा मैं डिसअलाउ करूंगा, और जिनको एडवांस पेमेंट करी है उनको सीआईटी वर्सेस मोदी पॉन करके एडवांस क्योंकि मैंने पेमेंट करी है तो ऐसे केस में खर्चा मैं क्लेम कर लूंगा। अब आपका अगला क्वेश्चन आएगा, नितिन भाई टैक्स ऑडिट रिपोर्ट में कैसे करेंगे, थ्री सी डी में कैसे करेंगे? सर थ्री सी डी सर पहली बात तो आपका डॉक्यूमेंट नहीं है, आपका डॉक्यूमेंट क्या है, थ्री सी और थ्री सी बी। तो आप क्या करोगे, थ्री सी डी में नॉक ऑफ करके लिखोगे, और आपका डॉक्यूमेंट थ्री सी है, थ्री सी बी है, थ्री सी ए के तीन नंबर में, थ्री सी बी के पांच नंबर में क्या लिखोगे, ऑब्जर्वेशन वाला कॉलम। सर थ्री सी का तीन नंबर आपको याद होगा, वो क्या बोलता है, ये जो लिखा है ना थ्री सी डी में वो ट्रू एंड करेक्ट है, सब्जेक्ट ऑफ these observations. तो वहां पे आप दो ऑब्जर्वेशन लिखेंगे in relation to this particular 43BH। पहला आप लिखेंगे that the assessee has relied upon CIT for Modi pawn, उसने एडवांस को पेमेंट को नॉक ऑफ कर दिया है, पर एक्चुअली में अमाउंट इतना पेबल है और इतना एडवांस है। मैं क्लियर हूं आपको सर, आपको दोनों फैक्ट्स देने पड़ेंगे। और सबसे ब्यूटी क्या है सर हमारी सीपीसी की, sir garbage in garbage out, वो थ्री सी डी पढ़ता है, three C A three C B नहीं पढ़ता है। जब वो three C A three C B नहीं पढ़ेगा और आपने proper reporting three C A three C B में कर दी, तो सर मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि क्या आप टू सेवेंटी वन जे या डिस्ट्रिक्ट कमेटी कुछ कह पाएगी? आंसर is no, क्योंकि आपका डॉक्यूमेंट क्या है, थ्री सी ए और three C B, right. Three C D में उसने नॉक ऑफ किया। Are you with me? सुनो सर, दो तरीके दे दिए आपको। तीसरा, और ये जो तीसरा तरीका है सिर्फ मटेरियल पे लगेगा, सर्विसेज पे नहीं लग पाएगा। सर अगर आप ये प्रूव कर पाए किसी तरह से कि जो 10 दिसंबर को माल परचेज किया है से 10 जनवरी को माल जो परचेज किया है वो आज भी क्लोजिंग स्टॉक में 31 मार्च को क्लोजिंग स्टॉक में खड़ा है। मैं फिर से बोल रहा हूं सर, जो मटेरियल आपने परचेज किया है वो रॉ मटेरियल हो चाहे फिनिश गुड्स हो, वो आज भी आपके फिनिश गुड्स में है, मतलब आपके बुक्स अकाउंट बहुत प्रॉपर है, आपके स्टॉक रिकॉर्ड एकदम प्रॉपर है, आप नेक्सस प्रूव कर पा रहे हो। ये माल मैंने माल परचेज किया, देखिए ये यही वाला स्टॉक खड़ा हुआ है, तो ऐसे केस में there are various judgment of various high courts and ITAT जो रेलिवेंट डिफरेंट 40 ए थ्री के कंटेक्स्ट में या डिफरेंट सेक्शन में आई हुई है, जहाँ पर उन्होंने बोला खर्चा तो ये क्लेम हुआ ही नहीं। जब ये खर्चा ही क्लेम नहीं हुआ तो ऐसे केस में डिडक्शन अलाउ डिसअलाउ किस बात की होगी? मतलब खर्चा कब क्लेम होगा? जब वो स्टॉक बिकेगा। मैं मैं फिर से बोल देता हूँ sir, there are various high court और आईटीएटी जजमेंट which says कि सर आपने तो खर्चा क्लेम किया ही नहीं क्योंकि परचेज है, परचेज का स्टॉक खड़ा कर दिया। आर you this सुनो अगेन इस तरह की जजमेंट्स पर रिलाई अपॉन सर वो एसएससी करेगा, आप नहीं करोगे। वो क्या करेगा, 43 बीएच के अंदर 3CD में कहीं रिपोर्ट नहीं करेगा, और आप क्या बोलेंगे कि that the SSC is relying on these judgments, इस वजह से उसने जो पेबल वाला अमाउंट है, जो अमाउंट पेबल है वो उसने सर 3CD में अकाउंट फॉर नहीं किया। आर यू सुनो। और अगेन सर सीपीसी क्या करता है, एडिशन किस बात की करता है सर, 3CD वाली करता है, थ्री सी ए थ्री सी बी नहीं पड़ता। मैं यहाँ तक क्लियर हूँ, यस नो? सर ये तीन मेथड तक कहीं पे भी कोई दिक्कत आ रही तो बताइएगा, फिर चौथे पे आऊँगा। किसी का कोई भी क्वेश्चन तीन तक। पहले मैंने बताया सर कैश बेसिस अकाउंटिंग, दूसरा मैंने बताया सर सीआईटी वर्सेस मोदी पॉन एडवांस, तीसरा बताया स्टॉक। अब आप चौथे पे आ जाए सर। सर ये चौथी चीज मुझे मार्च में समझ में आ गई थी, ये बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया। और मेरा पर्सनल मानना है मैं इस पर्टिकुलर 43 बीएच को सर सपोर्ट करता हूँ। नॉर्मली अगर आप मुझसे कभी भी सेमिनार सुनेंगे, वेबिनार सुनेंगे, मैं 148 में ठोक के बोलता हूँ सर ये असेसमेंट जितनी भी हो रही है सब गलत हो रही है, ये नोटिस बैड इन लॉ है, चाहे 270 की पेनल्टी लगती है, मैं कहा पेनल्टी बैड इन लॉ है। पर दो सेक्शन, दो चीजें आज हम डिस्कस करेंगे, 43 बीएच और दूसरा है सर टीडीएस ऑन इंपोर्ट्स। दोनों को मैं सपोर्ट कर रहा हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं sir TDS on imports make in India की बात कर रहा है और 43 बीएच बात कर रहा है सर आज की डेट में फाइनेंशियल डिसिप्लिन लेने के लिए। मैं एग्जांपल देकर समझाता हूँ, फिर इस इशू पे आऊँगा, चौथे सॉल्यूशन पे आऊँगा। लेट अस से प्रहलाद गर्ग जी हैं। अब प्रहलाद गर्ग जी मेरे क्लाइंट है। अब मैं कई बार तो बोलता हूँ प्रहलाद गर्ग जी मेरे को पेमेंट नहीं दे रहे बीइंग एन ऑडिटर या बीइंग अ प्रोफेशनल, पर अदरवाइज मैं बोलता हूँ भाई साहब अब प्रहलाद गर्ग जी की पेमेंट नहीं हुई है तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सर चेक ऐसा करो, चेक को 90 दिन कर दो, इस तरह की चीजें निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। सर आप सोचिए अगर प्रहलाद जी की पेमेंट जो 150 दिन 120 दिन में आ रही है, अगर वो पेमेंट सर 15 दिन या 45 दिन में आने शुरू हो जाए तो इनका बिजनेस बढ़ेगा, जब इनका बिजनेस बढ़ेगा तो मेरा बिजनेस बढ़ेगा। तो what I want to से 43 BH has to be defended और उसको डिफेंड करना चाहिए। पर हुआ क्या सर, क्योंकि मैंने अपने आप से ये, अ, प्रण लिया था कि मैं 16 मई के बाद ये चौथा सॉल्यूशन बताऊँगा। अब वो 16 मई क्यों बोली, क्योंकि 45 दिन खत्म हो रहे बाद में 16 मई के बाद, right. Now let us come to this issue now. Before understanding this चौथा सॉल्यूशन, जो चौथा सॉल्यूशन दे रहा हूँ, बिफोर अंडरस्टैंडिंग इट सर पहले 43 बी क्यों आया वो समझ लेते हैं सर। ये समझ में आएगा तो आपको आगे बात समझ में आएगी।
सर हुआ क्या कि sir there was a case in 1984 80 85 के आसपास एक हाई कोर्ट में केस चला। उस केस में क्या हुआ, किसी व्यक्ति ने सेल टैक्स की लायबिलिटी खड़ी कर दी। जब सेल टैक्स की लायबिलिटी खड़ी कर दी और उसने पेमेंट नहीं करी, जब पेमेंट नहीं करी तो डिपार्टमेंट ने बोला भाई साहब आपने तो पेमेंट तो करी नहीं, आप खर्चा क्लेम कर रहे हो। तो सर संजय जी उनके चार्टर्ड अकाउंटेंट थे, तो संजय जी ने बोला भाई साहब मैं मैचिंग कंसेप्ट से तो कर सकता हूँ। तो matter went to high court. तो उन्होंने बोला सर देखो ये पेमेंट भी नहीं कर रहे हैं और खर्चा भी क्लेम कर रहे हैं। तो हाई कोर्ट ने बोला भाई गलती कहाँ पर है, बार कहाँ पर है, there is no बार। तब 43 भी नहीं था, kindly appreciate, there was no bar. सामने वाला मैचिंग कंसेप्ट के साथ खर्चा ले रहा है। अगर सामने वाले को सेल टैक्स की लायबिलिटी पे नहीं करी, उसको प्रोसिक्यूशन होना है, कोई पेनल्टी लगनी है, कोई इंटरेस्ट आना है, वो तो सेल टैक्स के एक्ट में लगेगी ना, इनकम टैक्स में कहाँ दिक्कत है। To overcome this sir they brought in 1987 में, अगर मैं गलती नहीं कर रहा हूँ, दे ब्रॉट इन 43B। और 43B में ऐसे लिखा notwithstanding anything contained in the act, deduction otherwise allowable, और क्लॉज ए में लिखा any sum payable by way of tax fees blah blah, ऐसे लिख दिया सर, क्लॉज ए एक डाल दिया सर, राइट। अब हुआ क्या सर, दोबारा केस लगा, दोबारा एक और केस आया, अब इसमें सीए सुधीर जी थे, तो उस केस में again sale tax liability, Sudhir ji ने आर्ग्यू किया कि भाई ये जो 31 मार्च को जो सेल टैक्स की लायबिलिटी है ना, ये तो वर्ड इंकर्ड है, ये पेबल नहीं है। मैं फिर से बोल देता हूँ सर, पेबल तो वो 1 अप्रैल को होती है, 31 मार्च की लायबिलिटी, मैं सारी लायबिलिटी की बात नहीं कर रहा, जो क्वार्टर या जो, जो महीना 31 मार्च को खत्म होता है वो सर लायबिलिटी जो है ना वो इंकर्ड है, वो पेबल तो 1 अप्रैल को होती है, ठीक है सर, 1 अप्रैल को होती है। तब matter went to high court, high court ने बोला एकदम करेक्ट, काइंडली अप्रिशिएट, उसने बोला भैया हर एक वर्ड का मीनिंग होना चाहिए। They relied upon the judgment of C Abraham versus ITO 41 ITR 425, जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि भैया जब जब कोई, अ, लॉ आप पे सर कोई सिविल लायबिलिटी फास्टन कर रहा है तब तक उसको कंस्ट्रू करना है स्ट्रिक्टली, जो लिखा है उतना ही पढ़ना है। उन्होंने बोला there is a hell lot of difference between the word incurred and payable. अब क्योंकि ये खर्चा सिर्फ इंकर्ड हुआ है, पेबल नहीं है 31 मार्च को, तो ऐसे केस में, और वहाँ पे सेक्शन में क्लॉज ए में क्या लिखा हुआ है, एनी सम पेबल, तो उन्होंने कहा पेबल 1 अप्रैल को है तो 31 मार्च वाला खर्चा आपको अलाउ होगा, 43 भी नहीं लग पाएगा। To overcome this, to overcome this sir they brought expression 2। खोले सर 43 बी का एक्सप्रेशन 2 खोले सर एक बार, 43 बी एक्सप्रेशन 2।
I believe everybody is there, right? 43B explanation 2 वो क्या बोलता है? अब एक एक वर्ड को ध्यान से पढ़िएगा sir. For the purpose of clause A, क्या बोल रहा है? For the, for the purpose of clause A, सिर्फ क्लॉज ए की बात कर रहा और किसी की बात नहीं कर रहा। For the purpose of clause A as in force at all material times, any sum payable means, any sum payable means a sum for which the assessee incurred liability in the previous year, even though such sum might not have been payable within that year under the relevant law. वो क्या बोल रहा है कि भैया एनी सम पेबल कैसे माना जाएगा, इंकर्ड वाला अमाउंट भी माना जाएगा। और kindly appreciate it is only for clause A. अब हुआ क्या सर? सर ये जो क्लॉज ए है वो डाइल्यूट क्यों हो गया? क्योंकि प्रोविजो 1 डाल दिया। प्रोविजो 1 में क्या बोला कि भैया एक सौ उनतालीस एक की डेट तक अगर आप पेमेंट कर दोगे 43 बी की कोई आपकी डिसअलाउंस नहीं होगी। और हुआ क्या, जब 43 बी एच लेके आए उन्होंने प्रोविजो 1 में क्या लिखा, अदर देन क्लॉज एच। तो काइंडली अप्रिशिएट, अब मेरा क्वेश्चन ये है, जो लायबिलिटी आपकी 20 फरवरी को आ रही है, 10 मार्च को आ रही है, जिसके 45 डेज या पंद्रह, 15 दिन आपके 31 मार्च के बाद खत्म हो रहे हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं सर, जो लायबिलिटी आपने खर्चा, कोई सर्विस, सर्विस का बिल लिया, कोई आपने आपने परचेज करी, जिसकी लायबिलिटी कब आ रही है आपकी 20 फरवरी, 25 मार्च, जिसका सर 45 दिन या 15 दिन 31 मार्च के बाद खत्म हो रहा है, तो ऐसे केस में you can very well argue like this कि सर ये इनकर्ड है, पेबल नहीं है। बिकॉज एक्सप्रेशन 2 किसके लिए है? Only for clause A. Are we सुनो सर, यहां तक समझ में आया? यस या नो?
Yes sir.
मैं दोबारा रिपीट करूं सर इस बात को, क्या कोई दिक्कत नहीं सर, जरूरी नहीं है मैंने 25 क्वेश्चन दिए हैं कि 25 के 25 के आंसर लेंगे। टारगेट ये है जो मैं बोल रहा हूं वो समझ में आना चाहिए। हरीश भैया किसी का कोई भी क्वेश्चन यहां तक?
नहीं, मैं थोड़ा सा, मैं थोड़ा सा इसमें लोगों को समझाऊं कि क्या इसका मीनिंग क्या है।
हाँ जी प्लीज।
देखिए 43BH जो है ना वो, वो आया एमएसएमई की पेमेंट वालों के लिए, और उसके अंदर ये था कि आपको 45 डेज और 15 डेज, अ, में अगर पेमेंट नहीं करते हो तो जो मेरा खर्चा है वो डिसअलाउ माना जाएगा, और उस साल में वो खर्चा अलाउ होगा जिस साल में एक्चुअली पेमेंट हुई है। अब क्वेश्चन आता है कि ये बीच में जरा,
क्यों भाई? क्या करोगे जीजी का?
अरे विपिन शर्मा जी को जरा थोड़ा सा म्यूट करो। तो इसके अंदर क्वेश्चन ये आ रहा था कि मुझे 31 मार्च की बैलेंस शीट मेरे सामने आती है, तो उस टाइम मैं अगर 43BH को देखना चाहता हूँ तो मैं किस तरह से देखूँगा। तो मेरे पास 43BH को देखने के लिए मेरे पास 31 मार्च को क्रेडिटर्स की लिस्ट है, उसमें से मैं देखूँगा कि मेरे एमएसएमई वाले कौन कौन से हैं, पहला क्वेश्चन। उसके बाद में मुझे उसको देखना है कि क्या उसकी कंप्लाइंस एज पर एमएसएमई एक्ट में जो पेमेंट की टर्म्स हैं, पैंतालीस दिन अगर राइटिंग में है, पंद्रह दिन अगर नहीं है तो हो गई है कि नहीं होगी। तो उसके दो तरीके हुए, एक तो वो जो इकतीस मार्च को जिनकी पैंतालीस दिन से ऊपर पेमेंट हो गई और डे हो गए ड्यू, मतलब ड्यू कब से है, ड्यू तब से है जब से उसका मटेरियल आ गया हो और उसको मैंने एक्सेप्ट कर लिया हो, उस दिन से मेरे पैंतालीस दिन या पंद्रह दिन मुझे स्टार्ट करते हैं।
हो गया हो गया। मैं फिर बता रहा हूँ।
अगर वो इकतीस मार्च से पहले खत्म हो रहे हैं और मैंने उसकी पेमेंट नहीं दी है तो वो ऐड होगा। अब बात आ रही है कि इकतीस मार्च को मेरा वो बिल खड़ा हुआ है जिसके अभी पंद्रह दिन या पैंतालीस दिन नहीं हुए हैं, तो मुझे उसको देखने के लिए, क्योंकि एक्ट मेरा इस साल का अगर मेरा असेसमेंट ईयर है चौबीस पच्चीस, तो मैं चौबीस पच्चीस के बारे जब मैं देखूँगा तो मुझे क्या देखना है उसके बारे में कि क्या उसके अगले मतलब अगले फाइनेंशियल ईयर में क्या पंद्रह दिन पैंतालीस दिन में अगर उसमें पेमेंट नहीं करी है तो क्या मैं फाइनेंशियल ईयर जो मेरा तेईस चौबीस खत्म हुआ है क्या मैं उसके अंदर उसको एड बैक करूँ? ये क्वेश्चन है जिसके बारे में Nitin Kanwar जी बता रहे हैं। अब आप थोड़ा सा उसमें प्लानिंग आप इसकी बताइए, अब आप क्या कह रहे हो?
सर आपने पॉइंट को ना संजय भैया बहुत अच्छे ढंग से समझा दिया। मैंने ये बात समझाने की कोशिश करी। पहली बात तो जो खर्चा आप क्लेम कर रहे थे, जो आपने परचेज किया था, काइंडली अप्रिशिएट, वो आपने मैचिंग कंसेप्ट से खर्चा क्लेम किया था, राइट? नाउ 43 भी बोलता है notwithstanding containing in the act, तो पूरे एक्ट को ओवरराइड करता है। तो ऐसे केस में बोलता है भाई अगर आपने पेमेंट नहीं करी तो आपको खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। अब मैं आपको जो बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, काइंडली अप्रिशिएट, अगर आप एक्सप्रेशन टू को पढ़े जहाँ पे आपका जो खर्चा पेबल हो रहा है इकतीस मार्च के बाद, पेबल हो रहा है इकतीस मार्च के बाद, तो ऐसे केस में one can very well argue, if you read 43B को पूरा पढ़ें आप, राइट, तो इसका मतलब होता है वो खर्चा जो प्रीवियस ईयर में अगर आपने कर दिया हो तो, तो काइंडली अप्रिशिएट वो सम पेबल होना चाहिए। तो क्योंकि एक्सप्रेशन टू बोल रहा है कि भैया payable will include incurred only for clause A, not for clause H. तो मेरा कहना ये है कि जो जो अमाउंट आपका पेबल होगा इकतीस मार्च के बाद, you can very well argue like this, sir ऐसे केस के अंदर सर ये अमाउंट इंकर्ड है, पेबल नहीं है, relying on those high court judgment which says कि भैया इंकर्ड और पेबल अलग-अलग चीजें हैं, जिसके बाद एक्सप्रेशन टू लेके आया था और एक्सप्रेशन टू सिर्फ क्लॉज ए के लिए है, एच के लिए नहीं है, तो ऐसे केस के अंदर उसकी एडिशन नहीं होगी, आपको खर्चा मिल जाएगा एज पर मैचिंग कंसेप्ट, और अगले साल आपने पेमेंट करी है नहीं करी है तो वो उसमें दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि खर्चा तो आपका पिछले साल क्लेम हो चुका है। जैसे एग्जाम्पल लेता हूं, ऑडिट फी की बात करते हैं, लेट अस से संजय भैया मेरे ऑडिटर है, इनकी दस लाख रुपए ऑडिट फीस है। अब ऑब्वियस बात है इन्होंने सर्विस कब टेंडर करी है, ये तो टेंडर करेंगे मुझे जून जुलाई अगस्त में, पर मैं प्रोविजनिंग का करूँगा, प्रोविजन में टीडीएस काट लूँगा। क्वेश्चन उठता है। अब क्वेश्चन उठता है कि अब कोई डिपार्टमेंट बोल सकता है कि भैया ये एमएसएमई रजिस्टर्ड थे, तूने इनको पेमेंट नहीं दी करी 45 डेज के अंदर। Sir answer is no. Service sir मैंने जो प्रोविजन किया है, काइंडली अप्रिशिएट, वो क्या किया है मैंने, प्रोविजन का खर्चा किया है मैंने मैचिंग कंसेप्ट पे। पर ऐसे केस में इन्होंने सर्विस टेंडर करी है मुझे बाद में, तो ऐसे केस के अंदर खर्चा तो लास्ट ईयर मिल जाएगा। और मान लीजिए मैंने इनकी पेमेंट नहीं भी करी अगले साल, वो खर्चा डिसअलाउ नहीं होगा। सेम इशू इस केस के लिए आएगा। ठीक है भैया।
मेरे ख्याल में मेंबरों को समझ में आ गया होगा कि जो 31 मार्च को जो पेबल में खड़े हुए हैं, आ, आ, क्योंकि जो आ, बड़ा एक अच्छा सा एक, एक थिन पॉइंट है उसके अंदर जो जो देखने वाली चीज वही थी कि पेबल और ड्यू दोनों में बहुत फर्क है।
अरे कर रहा है।
अरे कंघी करी थी खराब कर लिए बाल इसने।
तो नितिन जी ने बताया कि, कि अगर कोई, कोई हमारा
पता नहीं कैसी कंघी करी।
बाल ही ऐसे हैं बहुत।
संजय भैया, संजय भैया म्यूट पे हो गए, म्यूट पे हो गए आप, म्यूट पे हो गए संजय भैया, म्यूट पे हो गए।
तो इसमें, इसमें आ, सबसे बड़ी बात है कि अगर कहीं कोई क्लाइंट का जैसे मान लीजिए कोई केस लगता है या कभी अपने को जरूरत पड़े तो हम इस चीज का शेल्टर ले सकते हैं, जो आज हमें लखूना बताया है नितिन जी ने, कि हमें जब भी इसकी रिप्लाई बनाए उसके अंदर इस चीज के ऊपर हम स्ट्रेस दें कि whether it is become due और it is some payable, accrued और पेबल, इसमें बड़ा फर्क होता है। तो इसको अगर हम लेके चलेंगे तो we can save our client. उसका उस साल भी फॉर एग्जांपल मार्च 24 का है तो मार्च 24 में एक्सपेंडिचर उसका हो गया, बाद में पेमेंट नहीं भी हुआ है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आगे भी नहीं पड़ेगा। जैसे कि ऑडिट फीस के बारे में बताया है कि ऑडिट फीस तो मेरे पिछले साल का खर्चा था, मैं डबल खर्चा तो डालते नहीं हूँ क्योंकि अक्रू हो चुका है। तो ऐसे ही करके हम प्लान कर सकते हैं ये, बट लेकिन ये तभी जब अटक जाए। <laughs> लेकिन आप अपने क्लाइंटों को ये समझाओ कि भैया तो पेमेंट कर, लेकिन ये तो हम प्रोफेशनल्स के लिए है।
बस सर ऑडिट फीस वाली बात एग्जांपल मैंने आपको समझा दिया। ऑडिट फीस वाला एग्जांपल अपने क्लाइंट को ना समझाए, वो क्या लोग कहेगा जी आपकी फीस तो कोई दिक्कत है ही नहीं, ये तो नहीं है।
हाँ, तो, तो जब उसको बचाएँगे तब उससे फीस लेंगे इस बात की।
एकदम ठीक है, एकदम ठीक है, एकदम ठीक है सर।
जी सर, जी सर।
तीसरी बात करता है फोर्टी ए टू बी। इसमें मेजर इशू क्या है सर, बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर्टी ए टू बी, पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि पेमेंट मेड टू रिलेटिव्स है, पहली बात। और कई बार लोग क्या करते हैं सर, फोर्टी बी, जैसे मान लीजिए मैं रेम्यूनरेशन दे रहा हूं अपने आप को, मैं पार्टनर हूं, मैं इंटरेस्ट दे रहा हूं, तो नॉर्मली यहाँ भी फोर्टी ए टू बी लेते हैं सर, वो फोर्टी बी में आएगा, जो पहले क्लॉज पहले डिस्कस किया आपसे। फोर्टी ए टू बी में सिर्फ पेमेंट मेड टू रिलेटिव्स आएगा, और पेमेंट रिलेटिव सिर्फ कौन सा सर, जो आप एक्सपेंडिचर आप खर्चे बुक कर रहे हो। लेट अस से मैंने कोई लोन दिया है, वो नहीं डालोगे आप इसके अंदर। दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है सर, नॉर्मली सर इंस्टीट्यूट का ये मानना है सर, जो रिलेटेड पार्टी आरपीटी जो बनाते हो आप, आरपीटी जो बनाते हो बैलेंस शीट के साथ बनाते हो, तो कई बार आरपीटी और पेमेंट मेड टू रिलेटिव्स के अंदर sir there was no coherence. कई बार आरपीटी में तो लिखा हुआ है पर फोर्टी एट में लिखा हुआ, तो what I want to say sir, उसको रिकंसाइल करके देखे, हमेशा देखें कि क्या वो जो आरपीटी है आपकी रिलेटिव की डेफिनेशन में आ रहा है या नहीं आ रहा, आ रहा है तो यहाँ पे भी रिपोर्टिंग होनी बहुत जरूरी है। So that is very very important. ये हमारे इंस्टीट्यूट की गाइडलाइंस भी है, right. Now let us talk about clause 34, 24 by 30.